सब्सक्राइब करें कैसी है क्या और कब कब हमें SEO की जरुरत पढ़ती है और यूज करना चाहिए और इसके फ़वायत क्या क्या है लेकिन सबसे पहले ब्रीफली जरा नजर डालते हैं कि सर्च इंजिन अप्टिमेजेशन तरहकीकत है क्या चीज़ से एक टेकनिकल सी टर्म है और हमें से अक्सर जो इस टर्म को नहीं जानते हैं वो हमेशा कन्फ्यूज हो जाते हैं कि भाई ये तो बड़ी कोई टेकनिकल टर्म है और हम ना इसको कर सकते हैं ना इसको पढ़ने की जरूरत है ना इसको समझने की जरूरत है ऐसी कोई बात नहीं है SEO is a simple thing जब भी कोई यूजर सर्च कर रहा होता है किसी की वर्ड को तो जो वेबसाइट उसके सामने अपीर हो रही होती है और गैनिकली एक तो होती ना एड्स जो हमने पहले Google AdWords में पढ़ी जिसमें PPC का कॉंसेट यूज होता है पेपर क्लिक का तो SEO और PPC में फरक इतना है कि SEO है और गैनिक तरीके से यूजर को अपनी वेबसाइट को दिखाना जबके पेपर क्लिक या PPC जो होती है जो Google AdWords के तरह हम करते हैं उसमें आप पेड तरीके से अपनी वेबसाइट ये अपना पेज यूजर तक पहुंचा रहे होते हैं अब जब कंपैरिजन हो रहा होता है SEO और PPC का तो अकसर लोग ये कहते हैं कि SEO is actually better than PPC और Google AdWords पे पैसे जाय करने से जाए आप एक अच्छा SEO करने वाला बंदा ढून लें और वो search engine optimization करके आपकी website को tweak करके आपके result automatically organic तरीके से main page के ओपर ले आएगा या first ranking अंदर लेएगा बात उनकी भी ठीक है लेकिन मेरा आपको as a digital marketer ये suggestion है कि आपने दोनों चीज़ों को hand in hand लेके चलना है जहां organic searches important है वहाँ add oriented यानि paid searches भी important है जब आपने SEO सही तरीके से कर लिया आपने you have cracked the nut किस तरीके से SEO करना है अपनी website का तो automatically आपकी reach भी बढ़ी होगी और आपका page main page प्यार होगा जो पहले page पे होती है और बिलको top पे आ रही होती है अब उस top page पे और top rank पे पहुंचने के लिए जो companies है they have to spend a lot of time and a lot of energy in order to reach over there तो जिसना मैंने कहा कि paper click भी आप use कीजिए और SEO की power को भी use कीजिए SEO आपकी website को most credible बनाता है यानिके आपकी website becomes the most relevant in the searches जब भी कोई keyword search कर रहा है तो चुक्के आपकी website organically वहाँ अपीर हो रही है तो इस वज़ा से user ये समझता है कि ये most relevant website है based on my keyword research ठीक है और इसके साथ जो दूसी चीज़ है जब आपकी website relevant होगी तो user उसको click भी करेगा तो ऐसी को दूसरा फाइदा क्या हो गया आप ये तमाम चीज़ें free के अंदर करें यानि के organic तरीके से करें इसके अलावा ज़रा थोड़ सी नज़र डालते हैं कि चंद और मजीद benefits क्या क्या हो सकते है SEO के सबसे पहले और सबसे बड़ा benefit ये कि कुछ लोग हमें से ऐसे हैं कि जिनको ads पसंद नहीं है आप अपने ज़रा गोर कीजिए कि आप मैश देख रहे हैं TV पे बैठे दर्मयान में ads चलना शुरू हो जाती हैं बेशेक वो आपकी favorite product की ad हो लेकिन अकसर यह होता है कि आपको ads पसंद नहीं आती है इसी तरीके से इसी तरह के लोग digital environment में भी exist करते हैं जिनको ads पसंद नहीं होती है तो जब भी आपको चीज़ टाइप करते हैं और ad उपर appear हो रही होती है तो हमें से एक सर ऐसे लोग हैं कि जो उन ads को देखकर कहते हैं कि भाई इस पर तो मैंने click नहीं करना let's scroll down and let's find out कि कौन कौन सी website जो है organic तरीके से पीर हो रही है तो SEO उस चीज़ का अंसर है क्योंकि आपकी website के साथ ad का लवज लिखावा नजर नहीं आ रहा होता जिसना Google AdWords की campaign में होता है तो इसकी वज़ा से वो लोग जिनको ads पसंद नहीं हैं वो आपकी website को again most relevant भी समझेंगे और most credible भी समझेंगे और फिर आपकी website पर click करेंगे दूसरा बड़ा benefit SEO का है long term value आपने इन्वेस्ट कर दिया SEO के अंदर टाइम लगाया, technical knowledge गेन किया, non-technical गेन किया, दोस्तों से पूछा, खुद learn किया लेकिन जब आपने एक website को ranking result के अंदर top पे लाके छोड़ दिया तो वो वहां stay करती है कुछ हरसा it doesn't go down again in ranking and searches ज्यादा जल्दी, तो वो जो value है over the period of long term जो है वो achieve होना शुरू हो जाती है अब यहां आकर अगर आप अपनी website को update करना छोड़ देते हैं, या SEO को नहीं embed कर रहे होते हैं on a regular basis तो फिर eventually आपकी website जो है वो ranking में गिरेगी, लेकिन for a longer period of time आपकी website अपेर हो रही होती है top researches के अंदर और जब भी कोई keyword type करता है तो आपकी website के सामने appear होती है, अचा इससे आगे चलके देखें, तो अगला जो main point जो मेरे नजरी बड़ा important SEO का है वो ही के branding में आपको बहुत help करता है, again, जब आपकी website top पे appear होगी तो क्या होगा, लोग ज़्यादा आपकी website पे click करेंगे, लोग आपकी website पे ज़्यादा click करेंगे, तो आपका brand, जो भी आपका brand, जिस मर्जी product का है, वो relevant बनता जाएगा, इसी तरह जब भी कोई automatically तरीके स search करेगा, for instance, टी-शिर्ट की, तो the Google basically shows that particular website on top, कि जिसकी credibility, SEO की power, ये तमाम चीज़ें बिलकुल ठीक हैं, और उस particular website के top पे होने के वज़ादा से, credibility चुंके बढ़ रही है, तो branding power भी जो है, बड़ी स्ट्रॉंग होती जाएगी, लास्ट के अंदर दोस्तों, pay-per-click versus SEO, इन करो, pay-per-click को छोड़ दो, मैं बिल्कुल ये suggest नहीं करूंगा, SEO is hard work, search engine optimization is not easy, it is hard work, pay-per-click जो है, वो it's convenient also, yes, you do pay, लेकिन आपका वो तमाम जो objectives हैं, वो achieve कर पाती है, तो आपने SEO को भी साथ लेके चलना है, pay-per-click को भी साथ लेके चलना है, DG Skills का course जो है, search engine optimization का है, उसको आपने course से देना है, और गोर्ष से पढ़ना है, ताके आपके पास search engine optimization की technical skill भी आजए, और ये काम भी आप अपने तोर पे, खुद घर पे बैठके करना शुरू कर दें